ये जो POWER SUPPLY देख रहे हैं ये है CANON G2020, 2060, 3020, 3060, G570, इन सब का POWER SUPPLY यही होता है, ये सेम इसी तरह होता है। अब ये क्या होता है कि किसी वजह से किसी वजह से ये काम करना बंद कर देता है या पावर ऑफ हो, हो जाता है तो ऑन नहीं होता है। तो आज मैं बताऊंगा कि इसको आप इस डब्बे को कैसे ओपन ओपन करोगे। तो ये बहुत ही आसान है, थोड़ा ध्यान से देखना है आपको। मैं जो जो करूंगा उस तरह से आप भी करोगे तो आपका ये POWER SUPPLY का डब्बा खुल जाएगा, क्योंकि इसमें जो स्क्रू लगा हुआ है वो खुल नहीं पाता, जिसके कारण ये रिपेयरिंग नहीं होता। तो इसका खोलने का तरीका मैं बताता हूँ। सबसे पहले आपके पास एक ये होना चाहिए, ठीक है, और इसको आपको यहाँ पे डालना है और इसको यहाँ से ऐसे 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 घुमा के आपको बाहर निकाल लेना है। और ये देखिए, ये आपका जो नट है ये बाहर निकल गया है। एक जरा हम फोकस करके दिखा रहे हैं, ये नट आपका बाहर निकल गया। अब इसको खोलना बहुत ही आसान है। खोलने के बाद आपको पता चल जाएगा कि ये ऑन क्यों नहीं हो रहा है। तो ये यहाँ से ऐसे इसको ओपन कर सकते हैं। देखिए ये बड़े आसानी से खुल जाएगा, ठीक है, ये यहाँ बड़े आसानी से ऐसे खुल जाएगा। ये ये इस तरह से ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें हमको देखना क्या है कि इसमें फ्यूज लगा होता है, जो कि अधिकतर केस में वही शॉर्ट होने के कारण ये काम नहीं करता। तो मैं आपको दिखा देता हूँ फ्यूज कहाँ कहाँ होता है। देखिए, एक फ्यूज आपका यहाँ पे इस कनेक्शन के पास होता है। ये देखिए, ये फ्यूज है, फोकस करके दिखा रहे हैं, ये फ्यूज है। और ये फ्यूज शॉर्ट होने के कारण तो सबसे पहले हम इसको कंटिन्यू ये चेक कर लेते हैं कि ये खराब है या सही है। ये देखिए, ये फ्यूज हमारा शॉर्ट है, ये फ्यूज हमारा शॉर्ट है। ये फ्यूज हम ठीक करेंगे तो ये हमारा सही हो जाएगा। एक फ्यूज यहाँ पे है और और दो फ्यूज यहाँ पे है, एक दो। तो ये तीनों फ्यूज में यदि आपका दिक्कत रहेगा तभी आपका POWER SUPPLY काम नहीं करेगा। उसके बाद इसमें पॉसिबिलिटी क्या होता है, अभी तो इसमें पॉसिबिलिटी ये है कि ये फ्यूज़ शॉर्ट है जिसके कारण हमारा ये POWER SUPPLY ऑन नहीं हो रहा। तो इस इस फ्यूज़ को हम बदल देंगे या फिर यहाँ से हम इसको शॉर्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये मेरा काम कर जाएगा। कई बार क्या होगा कि आपका कैपेसिटर फुल जाएगा तो आप कैपेसिटर चेंज कर सकते हो। ये आपका इस जगह का फ्यूज़ शॉर्ट रहेगा तो ये भी आप ये कर सकते हो। तो हम इसका ये वाला भी फ्यूज चेक कर लेते हैं, आउटपुट वाला, ये दोनों फ्यूज चेक कर लेते हैं, ये दोनों फ्यूज है सही है कि नहीं है। तो ये हमारा फ्यूज सही है, देखिए ये भी फ्यूज सही है, ये दोनों फ्यूज सही है हमारा, सिर्फ एक फ्यूज ये खराब है। ये देखिए ये फ्यूज हमारा खराब है, ये ये फ्यूज में जल नहीं रहा है तो ये फ्यूज शॉर्ट है। बस इस फ्यूज को हम या तो यहाँ से हम ऐसे कुछ जंपर मार देंगे या तो फिर हम ये चीज़ इसको बदल देंगे। तो ये हमारा फ्यूज ठीक होने के बाद ये POWER SUPPLY हमारा काम करने लगेगा। ये एक्चुअली जी तीस बीस बीस बीस, तीस साठ, तीस बीस, इन सब सीरीज में इस POWER SUPPLY जितना भी है सब सेम है, जी पाँच सौ सत्तर तक सेम है ये, ठीक है। उसके बाद फिर वापस से इसको ठीक करने के बाद आप वापस से फिर उसी तरह आपको असेंबल कर देना है। ये असेंबल भी हो जाता है, वापस से ऐसे ही असेंबल हो जाएगा, ठीक है, ये वापस से असेंबल हो जाएगा।